हलो फ्रेंड्स स्कोप कंप्यूटर में आपका स्वागत है मैं हूँ इर्फान और मैं आपको सिखाऊंगा एड़ोब इलस्टेटर फ्रेंड्स एड़ोब इलस्टेटर एक वेक्टर बेस ग्राफिक डिजाइनिंग सॉप्ट्वियर है जिसमें हम इलस्टेशन कर सकते हैं इलस्टेशन का मतलब होता है कुछ भी स्कैची बनाना कुछ भी क्रियेट करना ड्रॉइंग को कार्टून एफेक्ट ड्रॉ करना कार्टून बनाना कुसी भी कंपनी का लोगो डिजाइन करना ब्रोशर डिजाइन करना एड़टीजमेंट डिजाइन क करना आजकर जो ये social media Campaigns जो चल रहे है social media के लिए जो advertisements ज़ल रहे हैं तो social media के templates बनाना mobile applications के लिए themes बनाना टैंब्लेट बनाना website के लिए template बनाना इस तरह से कई इस प्रकार के कई सारे ऐसे designs करना हम इसमें illustrator में सिखेंगे तो चले शुरू करते हैं Adobe Illustrator हम Adobe Illustrator start करते हैं, सबसे पहले हम यह जानेंगे इसका screen interface, user interface कैसा है जब भी हम Illustrator start करते हैं, तो इसका screen interface by default कुछ इस प्रकार से होता है जैसा कि आपको screen पर दिखाई दे रहा है, जिसमें की menu bar है, property bar है, toolbox है toolbox और left side, right side में इसका panels है, कुछ panels दे रखे हैं, जो की various tools को use करने पर various types of panels इसमें होते हैं, इन panels की help से उन tools को हम और advance सरीके से use कर सकते हैं तो सबसे पहले हम यह देखेंगे कि एक नई file कैसे create की जाती है इसमें तो control and shortcut है नई file के लिए, और file menu में हम जाकर के new option पर click करेंगे, तो new file option आ जाएगा जैसे हम control and करते हैं या file menu में जाके new open, new पर click करते हैं, तो यह कुछ एक interface आता है आपके सामने जिसमें कि recently जो हमने use किये हैं applications के अंदर ये layouts, वो layouts बताता है, कुछ इसमें saved layouts भी होते हैं, अभी इसमें हमने कोई भी layout बनाके save किया नहीं है, तो यह बता आनी रहा है, ठीक है, इसी तरह से mobile, mobile के layouts होते हैं, जैसा कि मैं आपको पहले भी बताया, कि इसमें हम illustration में हम mobile के themes generate कर सकते हैं, उनको अलग-अलग color के icons बना सकते हैं, उनमें हम various effects दे करके अच्छा सा look देखते हुए, एक बढ़िया सा template त्यार कर सकते हैं, website designing के लिए, web pages के लिए, background में उनकी templates त्यार करना, buttons का presentation करना, menus का presentation करना, यह सारा हम web layout, इसमें various types of web के layouts दे रखे हैं, जैस Xizes के pixels के अंदर इसके अंदर web layouts दे रखे हैं, फिर आते हैं बात print, print media के लिए, जैसे हम को designing करते के print निकालते हैं, ग्राफिक, print graphics के लिए हम use जो करते हैं, वो layout इसके अंदर मिलेंगा आपको print, print पते के letter A4 legal, यह basic printer से जो अपना normal printer होता, office printer होता है, उसमें printout हम ले सकते है उसके लिए layouts दे रखे होते हैं, जो basic है, जैसे कि letter है, A4 है, legal है, these are the basics, A3 दे रखा है, A3 के लिए हमारे पास बड़ा printer होना चाहिए, generally हरे के पास नहीं होता है, बड़े-बड़े offices, बड़े-बड़े corporate houses में ज़रूर यह मिल सकता है, लेकिन एक छोटा सा office अगर लेके बै ठीक हैं, ठीक इसी तरह से film and videos के लिए option दे रखा है, एक भी film हम एक video tutorial बनाते हैं, तो उस video tutorial में ओपर और नीचे जो नीचे tagline होती है, ओपर जो logo अगरा दिखाना होता है, company का नाम दिखाना होता है, बीच में characters वगरा चलने होता है, या उसका एक cover design करना होता है, तो उसक पिक्सल, HDV, HDTV, 1080, अलग अलग pixel ratio के हिसाब से इसमें जो है, film and video के लिए screen layout जो है, उनके screen layout दे रखे हैं, वो हम यहां से ले सकते हैं, हम यहां पे save डाले option में जाकर करके, हम अपना layout बना करके save भी कर सकते हैं, तो मैं start करता हूँ, एक print layout को लेता हुआ, A4 size का layout लेता यहां right and side में इसके अंदर दे रखा है, इसकी detailing और कि भी हम इसके width चेंज कर सकते हैं, unit हम चेंज कर सकते हैं, orientation चेंज कर सकते हैं, margins हम चेंज कर सकते हैं, color mode चेंज कर सकते हैं, art and illustration में हम जाएंगे तो इसमें various types of poster, banners, holdings, उनके size के layout दे रखे हैं, तो वो हम यहां से ले स height जो दे रखी, यहां पर हम mention कर सकते हैं width and height को points में, pixels में, inches में, millimeters में, centimeters में, etc. यह इसमें हम define कर सकते हैं, for example, के तोर पर मैं जैसे use करना चाहता हूँ, inches तो मैं यहां से inches करूँगा, एक 4 by 6 का मुझे एक portrait बनाना है, 4 by 6 inches का, तो यहां पर 4 लिखूँगा, height में इसका मैं 6 inches करूँगा, orientation अगर मुझे horizontal चाहिए, याने कि wide चाहिए, तो मैं यहां से wide कर सकता हूँ, अब 6 into 4 हो जाएगा, vertical कर सकता हूँ, number of artboard, artboard का मतलब बहुत है, अलग-अलग canvas पे, अलग-अलग तरह की designs बना कर रखना, जब जिस canvas की print लेना हो, उस canvas पे हम click करके, उन में जो ब करते हैं, multiple pages होते हैं, इसी में एक file के अंदर हम multiple artboards use कर सकते हैं, अभी इसमें single artboard दे रहा हम यहाँ पर double artboard भी कर सकते हैं, 4 by 6, 4 by 6 के 2 artboard आपके सामने आ जाएंगे screen पे, फिलाल हम इसको अंदर एक करते हैं, एक ही artboard use करते हैं, bleed, bleed होता है इसका margin, print area कितना रखना चाहते हो, आप चाहते हो artboard के अंदर बिल्कुल 0 to 0, हम border to border less हम print करना चाहते हैं, use करना चाहते है, maximum area तो हम यहाँ पे इसको 0 रखेंगे, otherwise हम यहाँ पे इसके अंदर margins apply कर सकते हैं, तो friends, देखिए, advanced option में जब हम आते हैं, तो इसमें हमें property मिलती है, color mode change करने की, and screen के PPI, pixel per inch का ज होता है CMY के जो offset printing के अंदर काम आता है, cyan, magenta, yellow, black, इन 4 color के mix-up से various colors इसमें generate होते हैं, print होते हैं, फिर हैं, इसके अंदर raster effects के लिए screen का जो pixel rate दे रहा है, 72 PPI, हम यहाँ पे इसको बढ़ा सकते हैं, highest to highest level पहले सकते हैं, इसका designing का जो हम कर रहे हैं, graphic में, उसका pixel per inch 300, यान reply करके उसकी quality को show करता है, preview mode default दे रहा है, pixel wise दे सकते हैं, overprint दे सकते हैं, by default हम use करेंगे इसका preview mode, तो यह होता है, जब भी हम कोई नई document create करते हैं, उस new document में various types of हमें layouts मिलते हैं, जिसमें की mobile layout होता है, web layout होता है, print layout होता है, film and video layout होता है, art and illustrators layout होता है, these all are the various layouts, इसमें ready made अगर आप अपना customized layout चाते हैं, तो इसके panel में right hand side में inches में दे रखा है, pixels में दे रखा है, units दे रखी है, उन units की help सा हम width and height हम manually type करके, अपना एक customized size का artboard त्यार कर सकते हैं, multiple artboard भी रख सकते हैं, single artboard भी use कर सकते हैं, तो जैसे ही हम create करेंगे, जो size हमने लिया है width and height wise, उस width and height का, उस orientation का, उस unit में एक नया artboard create हो जाएगा, यह देखिए दोस्तों, इस तरह से यह artboard present हो जाता है, चलो, तो यह तो बात हुआ कि एक नया document कैसे बनाया जाता है, as usual, जैसे कि सभी applications के दो रहता है, file अगर existing हमारे कोई बनी भी हो, उसको open करना हो, तो हम control O, file menu में open command के द तरह से में जो drag कर रहा हूँ, तो इससे क्या हो रहा? यह tabbed document, untabbed document दिखाई दे रहा है, यहाँ पर हम एक साथ multiple documents को open कर सकते हैं, और multiple documents को हम individually इस तरह से show कर सकते हैं, या एक साथ एक ही tab में, हम multiple tabs को apply करके one by one इन को, हम open कर सकते हैं, या use कर सकते हैं, इन्टर्फेस पे हम, या अलग फाइल से दूसरी फाइल में हम यूजर इंटरफेस में हम जा सकते हैं स्विचिंग कर सकते हैं इसके लिए मैं बता हूँ कि इसके लिए मैं कंट्रोल ओ करता हूँ एक कोई और फाइल ओपन कर देता हूँ इसमें अड़ोब इलिस्टेटर की तो यहां से हम अपना फोल्डर में जो इलिस्टेटर बना रखा है डिजाइन जो बना रखी है उसको हम यहां से ओपन कर लेंगे यह जिसमें यह ले लता हूँ तो देखिए सेकिंड टैब हमारे पास प्रेजेंट हो गया यानिक हमने नई फाइल ओपन की है तो हम इस तरह से control tab से multiple files के बीच में switch कर सकते है एक साथ multiple files open की हुई हो तो इन tabs को हम individual भी कर सकते है सारे tabs को freehand कर दे तो यहां से हमें यह कुछ इस प्रकार से show करेका multiple tabs को तो यह होता है multiple file को open करके control tab option से एक file से दूसरी file में switch करना अब हमें यह जो new file है इस new file में यह वाला shape जैसे माली जी मुझे लेना है तो मैं इसे direct drag कर सकता हूँ, drag and drop तो अब उस artboard से उस new file से इस file में यह image या object जो भी हमने draw किया है वो यहाँ पर insert हो जाएगा, copy paste भी कर सकते है, direct drag भी कर सकते है तो यह होता है multiple files को open करके switch between multiple files करना and multiple objects को multiple files में transfer करना, ठीक है दोस्तों?